गुड इवनिंग, नमस्कार, राम राम भाई सभी को। कैसे हैं आप सभी? आज अचानक से सरप्राइज होगा, B.K sir के पास जा रहे हैं, कई दिन हो गए मिले हुए, और आज सर से मिलेंगे भाई और देखते हैं क्या कुछ शेड्यूल रहेगा उनका। अब काफ़ी दिनों से मिले नहीं हैं तो आज देखते हैं सर क्या कर रहे हैं, किस प्रकार का इस टाइम सोए तो बिल्कुल नहीं होंगे मुझे ऐसा लग रहा है। और क्या शेड्यूल, हर बच्चों के कमेंट आते हैं कि सर, सर तो रात को भी कॉल आपकी बिल्कुल क्लास लेते हैं, क्या वो क्लास ले रहे हैं अभी, ये चेक करेंगे आज। और एक मैंने अजीब सा कमेंट देखा कि B.K sir का जो पहला प्यार था वो क्या था, ये बड़ा इंटरेस्टिंग और मुझे सरप्राइजिंग लगा। तो इस बारे में तो सर से ही पूछना पड़ेगा भाई एक बार हमारे बिल्कुल भाई आराम आराम से चल और देखते हैं सर को आज बिल्कुल कि अरे कुछ दिखाई नहीं, बिल्कुल वही अंधेरा लग रहा है सब कुछ, इतनी जल्दी कैसे सो सकते हैं, कहाँ छुपे हो सर, कहाँ गए सर आप? तो भाई आज अरे इस तरफ शायद लग रहे हैं मेरे को, डिजिटल बोर्ड ऑन है और ये कैसा मतलब एक थंबनेल लगा रखा है, B.K sir का पहला प्यार। तो बिल्कुल भाई आज यही बात जानेंगे, ये मतलब बड़ी इंटरेस्टिंग और मुझे सरप्राइजिंग लग रही है कि ऐसा भी हो सकता है क्या सर के मन में भी ऐसे मतलब बिल्कुल थॉट्स हैं, तो क्वेश्चंस भी बच्चों के बनते ही है और आज इसको क्लियर करेंगे। मैं इंग्लिश बाय जोगिंदर सर आप जानते ही हैं, और आज सर से बातें करेंगे, सर से बात अभी करेंगे हम। और गुरुजी प्रणाम, नमस्कार सर।
अरे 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 वाह वाह आओ आओ।
इतनी जल्दी आज कैसे सो गए आप?
अरे सर अरे
बच्चे कह रहे थे यूट्यूब पर, लिसो पर, हर जगह सर तो रात में भी क्लास वगैरह।
जोगिंदर सर एक लाइट चास का ये रे अंधेरा में। ओह।
ओहो हो हो,
अरे जोगिंदर सर क्या
स्टूडियो के सामने बिल्कुल नीचे। गुरुजी राम राम।
राम राम सर क्या हाल है? और बताओ सर कैसे आराम आड़ा जाओ
बढ़िया। मैं तो आज पहले ही प्लान बना के आया था मैं गुरु, मैं बहुत दिन हो गए गुरुजी ने आज,
आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ।
और ठंड बहुत ज्यादा है सर बाहर तो।
बाहर तो ठंड बिल्कुल होगी सर। और बताओ सर क्या हाल है आपके?
मैं ठीक हूँ, आप इतने जल्दी क्या तबीयत तो ठीक है?
तबीयत ठीक थी पर मैं जैसे खाना खाया था और खाना खाने के बाद मैं एक घंटा रेस्ट कर रहा हूँ।
अच्छा।
वैसे तो मैं यहीं बस आँख लगी गई थी मेरी तो खाना खाया था।
ये थंबनेल सर डिजिटल बोर्ड पे किसने लगा दिया आपकी, आपने लगाया क्या दूसरे ने?
अरे ये बच्चे शरारत करते रहते हैं, ये हमारा वो टेक्निकल ऑपरेटर है ना, नुले सर एक थंबनेल बना बनाऊँ, पता नहीं कब अपलोड करके चले गया इसको।
हाँ हाँ। B.K sir का पहला प्यार, सर प्यार कब हो गया आपको?
<laughs> देखो सर जी, प्यार हर आदमी करता है और हम कहाँ बच पाए।
हम्म। अच्छा।
हाँ, लेकिन वो आप एक माँ अपने बेटे से करती है प्यार, एक किसान अपनी फसल से प्यार करता है, खिलाड़ी अपने खेल से प्यार करता है, और जो मजदूर है या कि जो या मिस्त्री है वो अपने कर्म क्षेत्र से प्यार करता
हाँ बिल्कुल। हम्म। आप किससे प्यार करते हैं सर? घुमाओ मत बातों को, सीधा बताओ।
है।
जोगिंदर सर, इससे आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि मैं सबसे ज़्यादा प्यार किससे करता हूँ। मैं अपने स्टूडियो से, अपने शिक्षा क्षेत्र से और अपनी हरियाणवी संस्कृति से बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ।
अच्छा।
और उसके लिए मैं हर वक्त प्रयास करता रहता हूँ। और मुझे जो आराम की और चैन की जो नींद आती है ना, वो मेरे इस डिजिटल स्टूडियो में आती है और इसके नीचे ही मैं सोता हूँ और उठते ही वीडियो भी बना देता हूँ, कोई अच्छी खबर आती हो तो।
बिल्कुल।
और आजकल तो ज़्यादा अच्छी खबरें आ रही हैं, इसलिए मैं इसका नीचे ही सोता हूँ हमेशा। गर्मी हो या सर्दी, मेरा तो यही स्थान है सर।
नहीं, बच्चों को मतलब यही क्वेश्चन बार बार आ रहा था कि B.K sir का पहला और एक चीज़ तो है सर, हरियाणा में क्रांति फैलाने का, अगर बच्चों को संस्कृति के प्रति, हरियाणा जीके के प्रति, हरियाणा के कल्चर के प्रति अगर किसी ने सिखाने का और अपनी मातृभाषा में एक बोली में सिखाने का काम अगर किया है तो उसके रूप में आपका पहला नाम आता है। इसके लिए पहले तो मैं आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं और मेरी तरफ से बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेसन है। दूसरी बात, एक स्टूडेंट को इतना कुछ सिखाने के बाद आप फिर भी यहाँ डिजिटल बोर्ड के नीचे और अभी भी क्ला सोच रहे हैं कि कुछ ना कुछ हरियाणा को, प्रदेश के बच्चों को दिया जाना चाहिए, और क्या आप इसके अलावा सोच पा रहे हैं?
सर, जैसे कि मैं अपना शिक्षा का क्षेत्र में का जिक्र करूँ तो आप भी हमारे साथ और हम आपके साथ पढ़ा रहे हैं लगातार। लिसो ऐप अच्छा काम कर रहा है हरियाणा के क्षेत्र में और हरियाणा कम से कम हरियाणा प्रदेश के बच्चों को एक कम पैसे में शिक्षा देने का काम कर रहा है। दूसरी मेरी एक जो है ना, एक ठेस है मन में, एक जो टीसी बनी है कि आज की जो संस्कृति हमारी हरियाणवी संस्कृति, वास्तव में जो संस्कृति थी वो थोड़ा सा परिवर्तनशील होती जा रही है। जिस प्रकार से सामाजिक ताना बाना हमारा आपसी भाईचारा है, उसके हिसाब से आजकल जो मनोरंजन का मैं जहाँ तक जिक्र करूँ तो जैसे गाने ले लें हम, एक हमारी सांग परंपरा थी, सांग में लीलो चमन का सांग होया करता, कृष्ण सुदामा का सांग होया करता, भगत सिंह का सांग होया करता, उद उधम सिंह का सांग होया करता, ये सांग थे। और सांग का मतलब सांग के माध्यम से ज्ञान की कहीं ना कहीं बौछार की जाती थी। एक अनपढ़ आदमी को भी देखो, लक्ष्मी चंद अनपढ़ था लेकिन वेद शास्त्र पढ़े और इतनी ज्ञान की बात बताया गया। लेकिन आज जो हमारे युवा साथी हैं, लेखक हैं, भाई हैं, हरियाणा के हैं, प्रयास करें, लेकिन उनको मैं हाथ जोड़ के निवेदन करूंगा कि प्रयास ऐसा करें कि सुनने वाले के ऊपर असर हो। सुनने वाले के ऊपर असर ऐसा नहीं हो, भाई क्या असर होगा इसका, गाने आ रहे हैं हमारी गाल में एक पटोला तू।
यहीं से मैं एक क्वेश्चन पूछना चाहूँगा सर, मतलब या आज कल मैं जो एनालिसिस में कर पा रहा हूँ, एक चीज़ मैंने देखी है, हरियाणा में अगर कोई सॉन्ग बन रहा है, तीन ही उसके पास स्क्रिप्ट हैं।
बताइए कौन सा गाना है? जी,
पहली तो क्या है, गैंगस्टर, हर सॉन्ग में गोली, पिस्टल, गैंगस्टर हो रहा है। दूसरा क्या है, कि शराब, नशा, अलग अलग तरीके के नशे के बारे में युवा को बताया जा रहा है।
नशा।
और तीसरा क्या है, अगर कोई सॉन्ग बन रहा है तो सारा का सारा मतलब एक एक ही स्क्रिप्ट है, वो भी सिर्फ एक लड़की के ऊपर। वो मतलब ये क्या, इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे, क्या सही है ये?
मैं क्या कर रहा हूँ, ये पे कॉपी पेस्ट चला हुआ है। उस लड़की ने कदे साड़ी बना दे हैं, कदे बहू बना दे हैं, कदे उससे ने फिर मतलब पटोला बना दे हैं। मतलब मैं ऐसे शब्द हैं उसमें जो एक संस्कृति के लिए भाई मैं तो ये कहूँगा कि बहुत खतरनाक हैं। हमारे कई कवि अच्छे भी लिख रहे हैं। एक रामकिशन जीवनपुर वाला है, उनका एक सॉन्ग आया था और ये चीज़ वो मतलब पुरानी चीज़ के ऊपर उन्होंने गाया था।
हाँ हाँ हाँ। हम्म।
पहला हाली हवा रही न पहला माला पानी होगी खत्म कहानी ना मिलती कोई भी चीज़ पुरानी।
हाँ। एक और सर, जहां आप युवा को, हरियाणा को हर रोज कुछ ना कुछ संस्कृति के प्रति सिखा रहे हैं, वहीं संस्कृति का बेड़ा गर्क करने वाले भी दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रहे हैं, चाहे सॉन्ग्स के माध्यम से हो या समाज में हो। ऐसे लोगों के ऊपर आप क्या कहना, इतना आप सुधार रहे हैं, उससे ज़्यादा वो बिगाड़ने का और मतलब खराब करने का काम कर रहे हैं।
देखो मैं बता रहा हूँ, आजकल जो है यूट्यूब है, ये फिर सोशल मीडिया है, लोग पसंद ही ऐसी चीज़ों को करते हैं। आप अच्छी चीज़, आप अच्छा पढ़ाएं, आपको कुछ कोई नहीं देख पाएगा, कम से कम कम बहुत कम लोग आपको देखेंगे।
हम्म। हम्म।
और यदि कोई एक मतलब जी मैं जिसका कोई सामाजिक ताना बाना ही नहीं है और वो एक अश्लीलता पर यदि दिखाते हैं तो लाखों व्यू आएंगे।
हम्म।
तो उस तक क्या है कि एक और लोग आकर्षित होते हैं। मैं सर एक क्या बताऊं, आप अब ये लाइव या आप ये रिकॉर्ड कर रहे हैं इस चीज़ को, छोटी छोटी बच्चियां हैं वो भी व्यू के चक्कर में पता नहीं कितनी दिशा भटक चुकी हैं।
हम्म।
मतलब क्या है, क्या करेंगे ऐसे व्यू का, जैसे जैसे हमारी सामाजिक संस्कृति का जो मैं तो ये कहूँगा आत्महत्या करने जा रहे हों, ऐसी ऐसे शब्द मतलब संस्कृति का गला घोटा जा रहा है। ये बताओ, आज राजकीय संगीत है हमारे वर्तमान में, राजकीय संगीत जो हरियाणा प्रदेश के हैं, धर्मवीर भगाना जी, हिसार के अंदर भगाना गांव है, और उनको अनेकों पुरस्कार दिए गए हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो एक सांग परंपरा को जिंदा रख रहे हैं, उनका लड़का अभी भी सांग कर रहा है, वो भी तो अपने कल्चर और गाना बजाना सारे साज बाज हरियाणवी संस्कृति को बढ़ा रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल।
लेकिन इतने हरियाणा में गाने कि वो आजकल ट्रेंडिंग में चल रहा है, नंगड़ा का ब्याह दी, नंगड़ा का ब्याह दी, नंगड़ क्या नंगड़, मतलब अरे एक गरीब और अमीर होते हैं बस समाज में, तो गरीब और अमीर दो ही तो वर्ग हैं, मध्य वर्ग ला ले वो भी तो वर्ग है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
ये नंगड़ वर्ग, नंगड़ शब्द ही मतलब आपत्तिजनक है, लेकिन इसको ऊपर अच्छा चल रहा है नंगड़।
बिल्कुल।
और इस नंगड़ क्या, इससे भी एक आधा तो ऐसा ऐसे नाचेंगे, दो जने नाचने लग रहे हैं, सारे गांव में हो रहा बोले तेरी बाण का रोला, मतलब ये गाने नहीं सर, ये तो मतलब, और इस पर सब नाचे हैं।
तो ये मतलब बहुत मैं आपसे एक बात और पूछना चाहूँगा, जैसे आपने बताया कि मैं अपनी संस्कृति से, मैं अपने हरियाणा से, मैं अपने इस डिजिटल स्टूडियो से जिसने आपको प्रसिद्धि दिलाई है, अपनी बुक्स अभी भी देखो आप साथ में लेके सो रहे हैं बुक्स को।
हम्म, हम्म। भैया आज जैसे हम अध्ययन का कोई समय नहीं होता, सब, सब मैं कर हर वक्त कुछ ना कुछ सोचता रहता हूँ।
हम्म। हम्म।
चाहे अपनी ये सो, तो मेरा सब्जेक्ट हरियाणा जी के है, इसके अलावा भी मैं ये सोचता हूँ कि संस्कृति में क्या क्या बदल गया, अपना क्या क्या बदल गया, क्या आने से किस चीज़ का परिवर्तन हुआ, चैन चैन होया, चैन क्या होती है, चैन चैन शब्द के कई अर्थ है।
हम्म।
एक चैन है सुख चैन, यदि सुख है तो चैन है <laughs> और जिंदगी में चैन आ गई तो कईयों की चैन टूट गई।
हम्म। हम्म।
जैसे जेसीबी की चैन आई तो मजदूरा की चैन टूटी टूटी।
हाँ। बिल्कुल।
<laughs> तो ऐसे ऐसे लक्ष्मी चंद के सांग होया कर दे सुनन में, लक्ष्मी चंद के गाय को नहीं, लक्ष्मी चंद ने भी गाई तेरी झांकी के मैं गोला मारू बाट गोपिया सण का, और एक निशाना चुकण दूं न छलिया बालकपन का।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
उन्होंने भी अपने अंदर के भाव को व्यक्त कराया और उन्होंने गाई ये रागनी। लीलो चमन तो जितना तो प्यार आजकल को नहीं कर देंगे, लीलो चमन का भी सांग है, वो हीर रांझा का भी प्यार है।
हम्म। बिल्कुल।
हीर जाने वाले रुक जाइए जरा, बोला खता क्या है मेरी बताइए जरा। हीर ते तो चाल पड़ी बैठ कहन डोले में, रांझा तो लूट लिया आज दिन धोले में। हीर चुन्नी और चोले में, चुन्नी और चोले में, शरमाइए जरा, खता क्या है मेरी बताइए जरा, खता क्या है मेरी।
मेरे को ऐसा लग रहा है आपने इन हरियाणवी सिंगर्स की छुट्टी कराने का भी प्रण ले लिया।
नहीं नहीं नहीं, मैं मेरे सब भाई हैं, मैं तो ये कहता हूँ भाई लिखो, अच्छा लिखो ताकि हम भी बतावा। इब एक केडी है अपने कलाकार है, उन्होंने एक दो गा माँ के ऊपर गाना लिखा, अच्छा लिखा हमने सुना हो।
हम्म। हम्म।
एक और अपनी संस्कृति, थोड़े दिन तो गुजारो हरियाणा में, वो गाना था अपनी संस्कृति बताया, हरियाणा के कल्चर के बारे में बताया, अच्छा लिखा।
हम्म, हम्म, हम्म। बिल्कुल।
देखो क्या है कि हम भी चाहते हैं हमें जो एग्जाम्पल मिले भाई, क्लास में बताना बतावा हम कोई चीज़ पढ़ावा तो हम ये चाहते हैं कि गाने मिले तो हमने एग्जाम्पल मिले।
हाँ। हम्म, हम्म।
हाँ ये, ये लेकिन ये नहीं इसका बता के एग्जाम्पल दिया, नंगड़ आके ब्याह दी, पहले वह था, थानेदार चलावे जिप्सी, एक उससे पहले आता वो पहले करोड़ काना था, तेरी खातिर ले सु कमा के, तू देख लिए अजमा के, ना कर मरोड़ तेरे पे, तेरे पे मैं कर दूं खर्च करोड़।
मैं तो हाँ। पहले करोड़,
पहले करोड़ फिर थानेदार, अरे नंगड़, ये का क्या होगा, कुछ नहीं होना।
और फिर नंगड़, कुछ नहीं।
ये हमारी संस्कृति के लिए बड़े घातक है। और मैं तो ये सांग लुप्त होते जा रहे हैं और सांग परंपरा पेपर में ईब कदे भी पेपर में नू ना पूछा जा नंगड़ा, नंगड़ा का नंगड़ सॉन्ग किसने लिखा था, लेकिन पेपर में यो जरूर पूछा जाएगा कृष्ण सुदामा सांग किसका है, हीर रांझा सांग किसका है, सांग का जनक किसका है।
हम्म। हम्म, बिल्कुल बिल्कुल।
तो बच्चों का भी असर पड़े, पेपर में भी काम हो, ऐसी संस्कृति और हम तो ऐसे चाहते हैं।
जिस प्रकार आप अपने मातृभूमि से, आप अपने प्रदेश से, आप अपनी संस्कृति से, अपनी बुक से और अपने काम से प्यार कर रहे हैं, यही आपका पहला प्यार है, यही कहना चाहते हो आप?
मैं बिल्कुल, कई ये सोचते हैं बच्चा के कमेंट आया करें और बच्चा उत्सुकता होती भी है, क्योंकि प्यार एक एक अलग ही आप प्यार शब्द आते ही लोगों का दिमाग घूम जाता है, पता नहीं क्या होगा।
तो हाँ हाँ।
भाई मैं तो एक ही आपको संदेश देना चाहूँगा, जो भी आप काम कर रहे हैं उसी से प्यार करें। आप चाय बना रहे हैं तो अपनी चाय की दुकान से प्यार करें, वो कभी धोखा नहीं देगी। और ये किताब, ये तो जीवन बदलने वाली है, इनसे जो प्यार करेगा उसकी तो नैया पार है। और किताब कभी धोखा नहीं देती सर।
किताब धोखा नहीं देगी।
और एक बड़ी कड़वी सच्चाई मैं बताना चाह रहा हूँ आज आपको, हालांकि ये शब्द मेरे आपत्तिजनक हो सके हैं, किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचा सके हैं। पहले आप नू क्या कर दे भाई, किताबें धोखा तो देती ही नहीं कभी।
हम्म हम्म।
पहले तो दो तीन चीज़ और भी धोखा नहीं दिया कर दी, एक माँ बाप कभी धोखा नहीं दिया कर दे, दिया कर दे,
हम्म हम्म। नहीं, मैंने नहीं सुना आज तक, मतलब इस इस प्रकार मैंने सुना नहीं है बाकी।
माँ बाप कभी धोखा नहीं देते, सुना नहीं ने, और किताबें भी धोखा नहीं देती।
हाँ। बिल्कुल।
लेकिन ये कलयुग है सर, और आज आज आप भी पढ़ रहे हो और हर रोज़ मैं भी पढ़ रहा हूँ।
हाँ।
क्या पढ़ रहे हैं?
हाँ।
तीन बच्चों की माँ फरार, दो बच्चों का पिता फरार है, तो वो भी पिता है, तो धोखा दिया उन बच्चा क्या कसूर है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
लेकिन आज भी एक ही चीज़ बची है और ये है शिक्षा, ये कभी धोखा नहीं देती।
हम्म।
तो मैं प्यारे साथियों से इस संदेश यही देना चाहूँगा कि अपनी किताबां तो प्यार करो भाई, सब तो बड़ा प्यार यो है। और यो बंदड़ाला फोटो तो छोरन ला दिया कदे इस, इस इन भावना में बैठे हो और आप
कहने का मतलब ये है, जो ऐसा काम कर रहे हैं उनको अधूरी नॉलेज है। A little knowledge is a dangerous thing.
<laughs> देखो जो इंग्लिश वाला मास्टर इंग्लिश में कहावत कह गया, मन ने बेरा नहीं किया कह गया, बाकी बात बढ़िया ही बताओ भाई। जोगिंदर सर बड़े मेहनती हैं और हरियाणा प्रदेश में जिस तरह से देखो, मेरा तो इंग्लिश में हाथ बहुत ज़्यादा तंग के, मेरा तो जमाए मुड़िया पड़िया हाथ, लेकिन फिर भी मैं प्रयास करता रहता हूँ। लेकिन हाँ, संस्कृति तो अपनी तो प्यार करो, माँ बोली तो प्यार करो। आप संविधान के अंदर बाईस भाषाएं हैं, सारी सीख लो, लेकिन अपनी ने ना भूलो। कहने का मतलब है अपनी ना भूल भूलो ना।
बिल्कुल।
और कितनी सीखो कौन नाट है, आप इंग्लिश सीखो, फ्रेंच सीखो, जर्मन सीखो, राजस्थानी, भोजपुरी, तमिल, तेलुगु, जो भी सीखना चाहो सीखो, लेकिन अपनी माँ बोली हरियाणवी ने कभी भी मत भूलो।
हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। बोलो। तो इसी के माध्यम से भाई आपको पता चल गया B.K sir का प्यार क्या है, पहला प्यार का था। युवाओं को क्या संदेश देंगे, युवाओं को किससे प्यार करना चाहिए, क्या उनको सबसे मतलब लविंगली होना चाहिए, और इसके बारे में क्या है कि teachers are suppose to guide students, teachers को ही स्टूडेंट्स का मार्गदर्शक कहा जाता है। इसके माध्यम से आप अपना संकेत जो है क्लियर करें कि स्टूडेंट्स को किससे प्यार करें, क्या करना चाहिए, किससे उनका फ़ायदा होगा, क्या उनके लिए सही मायने में एक अपना एम सेट करने का बिल्कुल वो नीड हो सकती है।
इस छोटी सी कहानी के माध्यम से मैं सभी जो अपने युवा साथी हैं उनसे यही कहना चाहूँगा, देखो जो साथी गेम कर रहा है वो अपना गेम से प्यार करे, और जो इस कंपटीशन का क्षेत्र में है वो शिक्षा के अलावा कोई भी उसके जीवन में प्यार करने की चीज़ ही नहीं बनी है। उसके लिए किताब ही है जिससे वो बहुत बेहतरीन कर सकता है, अपना प्यार कर सकता है उससे। वो देखो कई बार क्या होगा, आप पेज मोड़ दें, हाँ, और कभी भी अपनी किताब का कोई भी पेज ना मोड़ें, सीधा रखें उसको, क्योंकि प्यार करने वाली चीज़ को तोड़ा मरोड़ा नहीं जाता। अपनी किताब को बिल्कुल सीधा रखें, सुरक्षित रखें, क्योंकि उसको भी दर्द होता है। और हम वास्तव में इसको ऐसे ही रखना चाहिए कि हाँ मैं इस किताब से प्यार करता हूँ। लेकिन आपका प्यार कैसा है कि आप ओस गिरी हुई है कहीं पर, ओस की बूंदें गिरी हुई हैं और आपके हाथ में एक नोटबुक है, उस नोटबुक के पेज की धज्जियाँ उड़ाकर अपने पार्क में भी बिछा लेते हैं आजकल के बच्चे, मैंने देखा है, हाँ। सीट को उसी से साफ कर सकते हैं। अरे प्यारे मित्र, यदि इस किताब ने आपकी धज्जियाँ उड़ा दी तो आपको संभालने वाला नहीं मिलेगा कोई। तो इनसे प्यार करें, इनके पेज को न मोड़ें, अपने ज़िंदगी की उड़ान इनके साथ आप तय कर सकते हो। मेरा छोटा सा संदेश यह है कि आप जिस भी क्षेत्र में जुड़े हुए हो, अपने कर्म से प्यार करो, कर्म ही पूजा है, और आप ऐसी पूजा करते रहो कि आप अपने सपनों को साकार कर पाएँ, अपने माता पिता को सपनों को साकार कर पाएँ और बुलंदियों को छू पाएँ। यही मेरा संदेश है कि साथियों, प्यार मेरा तो मेरा स्टूडियो से प्यार है। इस संस्कार मेरा एक बात और बताना चाहूँगा सर, मैं छोटे
मैं बता दूंगा, मेरे याद आ गई। <laughs> भाई ये स्टूडियो भिवानी में है, मैम गेट कृष्णा मेडिकल हॉल पे, और ये इनका ऐसा ड्रीम था, सच्चाई ये है, जो डिजिटल स्टूडियो मैक्स सबका लगा रखा दो ढाई लाख रुपए का इन्होंने, ये इनका सपना भी था और एक प्रण भी था कि मैं अगर कहीं डिजिटल बोर्ड पर पहली क्लास अगर लूँगा तो मैं मेरे खुद के स्टूडियो में क्लास लूँगा। ये इन्हों- इनका सपना भी था और एक डिटर्मिनेशन थी कि भाई मैं अपने स्टूडियो लगाऊंगा, उसके बाद ही पहली क्लास डिजिटल बोर्ड पर लूँगा। तब तक व्हाइट बोर्ड पर ही क्लास लेने का काम हरियाणा प्रदेश के जाने माने एक लेजेंड टीचर, हरियाणा जीके की शान, जिसको हर कोई देखता है, चाहे उसका स्टूडेंट बेशक नहीं रहा, फिर भी यूट्यूब पर, फेसबुक पर इनकी संस्कृति को, इनके हरियाणवी तालमेल को इतना पसंद करता है कि वो वीडियो देखना पसंद करता है। तो ये इनका मतलब एक अपने आप में ही बहुत अपने आप से वादा था। और उसके साथ साथ हरियाणा में बच्चों को किस प्रकार से अच्छे से शिक्षित किया जा सके, हरियाणा जीके में इंटरेस्ट क्रिएट किया जा सके, अच्छे मार्क्स ले सके और अपनी संस्कृति के प्रति उनको नॉलेज हो सके, इसका बीड़ा भी उन्होंने उठाया। और अब बड़े प्यार से, लगन से, सच्चाई से, हर रोज़ हंसी खुशी से सारे हरियाणा को हरियाणा जीके पढ़ाने का श्रेय अगर किसी को पूरे हरियाणा में जाता है तो मेरे अजीज़, मेरे बड़े भाई और मेरे महान शिक्षक, मैं पूरा जो रात में भी उठ गए हमारे मतलब एक बोल के कारण कि आओ जोगिंदर भाई, तो मतलब ये मेरे को बहुत प्राउड फील हुआ, बहुत अच्छा लगा।
अरे रे रे
अंधेरे में भी मतलब पहचान लिया कि भाई वाह भाई आ गया।
तो ये बहुत अच्छा लगा सर, इसके लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
अरे सर धन्यवाद, आप लोगों का प्यार और स्नेह है। और प्यारे साथियों, ये लक्ष्य आपके जीवन में हर क्षेत्र में होना चाहिए कि आपका अगला लक्ष्य क्या है। मेरा लक्ष्य शुरू से यही था कि मेरे पास बहुत ज़्यादा ऑफर आए, बहुत बड़े बड़े कोचिंग संस्थानों के आए, सर हमारे पास डिजिटल स्टूडियो है, एक बार आइए तो आप। मेरा लेकिन मेरे अंदर की जो आत्मा थी वो कहती कि अपना ही डिजिटल स्टूडियो से हम पढ़ाएंगे, और अगला लक्ष्य भी मेरा एक अच्छा ही है, इसलिए मैं दिन रात जगता हूँ अपने लक्ष्य के लिए। अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए दिन रात जगोगे तो कोई ताकत ऐसी नहीं है जो आपको रोक पाए। आप अपने लक्ष्य की प्राप्ति जरूर करेंगे और यही मेरा लक्ष्य था ये। और दूसरा लक्ष्य है उसको भी बताएंगे तो फिर वो लक्ष्य का मतलब महत्व खत्म हो जाएगा, हाँ। लेकिन ऐसा ही ज़बरदस्त लक्ष्य है और उसमें भी हम प्रयास कर रहे हैं, और माँ सरस्वती के आशीर्वाद से, आप लोगों के प्यार से उसमें जरूर से जरूर सफलता मिलेगी।
बिल्कुल, अपने प्लान्स को कभी भी रिवील मत करिए, उनके ऊपर काम करिए, इम्प्लीमेंटेशन करिए, उनके लिए बिल्कुल हार्ड वर्क करिए दिन रात एक करके। आज के लिए सर से मिलकर
एक, एक छोटा हा और हंसते रहे, मुस्कुराते रहे। एक जना रिश्ता करण चला गया, तो रिश्ता करण चला गया, बोले भाई छोरा में कोई कमी तो नहीं है? बोले भाई छोरा में बस केवल दो कमी है। न बोला के भाई? बोले एक कमी तो यह है छोरा भूखा पेट की में नहीं करेगा मतलब। तो उन्होंने बोले कोई नहीं, ठीक है। बोला दूसरी, बोला दूसरी बतावांगे ब्याह पाछे भाई। ठीक है भाई, ब्याह भी हो गया उसका, बरात अपना अपना ब्याह ले बहू करना आ गई। और अगले आए छोरी वाले, बोला जी वाह एक कमी तो बता दी थी, एक राख रखी थी, वाह की कमी दूसरी। बोला भाई दूसरी यह है, खाए पाछे भी कि मैं नहीं करेगा। <laughs> तो इसे ना बनो, सही तो भूखा पेट कर लो, चाहे खा का कर लो, काम जरूर करना पड़ेगा।
इसी के साथ इस वीडियो को शेयर करें और HR GK by B.K YouTube channel को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें और मेरे चैनल को जरूर कीजिए।
और जोगिंदर सर का भी चैनल है इंग्लिश बाय जोगिंदर सर को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय हरियाणा, जय भारत।
जय भारत।
बहुत बहुत धन्यवाद।